नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका RG STUDY में। सबसे बड़ा सवाल इसमें यह है कि जो पेपर होने वाला है NBE भर्ती 2020 का, उसमें इंग्लिश का पेपर आएगा, केवल इंग्लिश में ही आएगा, हिंदी में भी आएगा? सबसे बड़ा सवाल है ये, ठीक है। तो उसके लिए आप लोग एकदम निश्चिंत रहिए कि वो दोनों में आएगा, हिंदी और इंग्लिश में। वो चूज करने के लिए देगा, आपके पास विकल्प रहेगा, हिंदी में करिए या इंग्लिश में करिए, ठीक है, वो दोनों आपके पास विकल्प रहेगा। चलिए, और हाँ, सभी पोर्शन आपका जो रीजनिंग है वो हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा, जो आपका जीएस है वो हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा, मैथ है जो आपका वो दोनों में रहेगा हिंदी इंग्लिश में, लेकिन जो इंग्लिश है वो तो इंग्लिश में ही रहेगा, ये जान लीजिएगा, ठीक। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जीएस का है 33 नंबर का टेस्ट है, आगे उसी की कंटिन्यू करते हैं। एक चीज़ के लिए हम माफ़ी चाहेंगे क्योंकि आज 4 बजे जो करंट अफेयर का वीडियो अपलोड होनी थी वो नहीं तैयार हो पाई, कल सुबह 6 बजे आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक। तो 6 बजे अलर्ट रहिए, आप लोगों को करंट अफेयर की वीडियो मिल जाएगी कल, ठीक है। चलिए, जो लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दिए रहिए। पहला क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि किसी कंपनी की प्रतिस्पर्धा, प्रतिस्पर्धात्मक स्थिति में डैश से सुधार किया जा सकता है, किससे सुधार किया जा सकता है यदि कोई दिक्कत है तो ग्राहकों की आवश्यकताओं की समझना और पूरा करना। आवश्यकता क्या है ग्राहक की, उसको समझना, फिर उसी आवश्यकता के हिसाब से उसको पूरा करना ही हम लोग आराम से सुधार कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कि डेफिसिट फाइनेंसिंग, डेफिसिट फाइनेंसिंग का अर्थ है कि डैश, कि सरकार ने डैश से धन अर्जित किया है, किससे धन अर्जित किया है, डेफिसिट, डेफिसिट फाइनेंसिंग का क्या अर्थ है यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका भारतीय रिजर्व बैंक से धन अर्जित किया है, इसी का आपका डेफिसिट फाइनेंसिंग का अर्थ यही हो जाएगा आपका, ठीक है, सीधे सीधे। चलिए आगे है कि निम्नलिखित में से किसकी जानकारी अशोक के शिलालेखों से मिलती है, तो किसकी जानकारी जो है अशोक के शिलालेखों से मिलती है, तो यहाँ पे देखिए जीवंत वृत्त की भी मिलती है, आंतरिक नीति की भी मिलती है और विदेशी नीति की भी जानकारी मिलती है, तीनों जानकारियाँ मिलती हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हम लोगों का कि जो विकल्प दिया है सभी के सभी सही हैं। आगे चलते हैं कि गुजरात का शासक बहादुर शाह किसके साथ हुए संघर्ष में मारा गया था, किसके साथ हुए संघर्ष में मारा गया था गुजरात का जो शासक था बहादुर शाह, तो आपका देखिए यहाँ पे पुर्तगालियों के साथ संघर्ष हुआ था, उसी में यह मारा गया था। आगे नेक्स्ट देखेंगे कि पृथ्वी के किस भाग में निकेल के, निकेल और लोहे की प्रचुरता पाई जाती है, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका 3 नीफे। नीफे का अर्थ यहाँ पे हो जाएगा एन आई एफ ई, नीफे इसे कहते हैं, निकिल यहाँ से हो जाएगा और यहाँ से फेरस हो जाएगा, मीन्स लोहा, ठीक है, यहाँ पे पाया जाता है। ये ध्यान से आप लोग देखिए, जो कि क्रूड वाले भाग में पाया जाता है, कहाँ पे, क्रूड वाले भाग में, ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं। कोंकण तट कहाँ स्थित है? तो कोंकण तट स्थित है दमन से गोवा के बीच वाले क्षेत्र को कोंकण तट कहते हैं। आसान है, इंपॉर्टेंट है, पश्चिम के जितने भी क्षेत्र हैं सभी के सभी इंपॉर्टेंट है, वो पूछता है। ठीक है, चलिए आगे चलेंगे। यदि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, इसमें से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है ये भी बताना है। तो भारतनाट्यम तमिलनाडु सही है आपका, ओडिसी जो है उड़ीसा से संबंधित, कुचिपुड़ी जो है आंध्र प्रदेश से संबंधित, लेकिन जो कथकली है, कथकली क्या, कथकली आपका केरल का सबसे प्रसिद्ध नृत्य है। केरल का, कहाँ का है? केरल का, न कि कर्नाटक का। ठीक है, इसलिए हम लोगों का आंसर केरल होना चाहिए था, वहाँ पे कर्नाटक दिया था इसलिए ये गलत है। ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, सिंचाई ऊर्जा उत्पन्न करने और परिवहन उद्देश्यों के लिए भारत को सिंधु नदी से कितना जल उपयोग करने की अनुमति मिली है या दी गई है? ठीक है, तो 48 का हो जाएगा तीन परसेंट, तीन बीस प्रतिशत, कितने? बीस प्रतिशत। ठीक, चलिए आगे चलते हैं कि कौन सा देश एक पार्टी प्रणाली अनुसरण कर रहा है, कौन सा देश जो है पार्टी प्रणाली आपका जो अनुसरण कर रहा है, तो यहाँ पर हो जाएगा चीन जो है क्या पार्टी प्रणाली अनुसरण कर रहा है। चलिए आगे की बात कर लेते हैं हम लोग 50 नंबर का, निम्नलिखित में से किस देश के साथ चीन की सीमा सबसे लंबी है? किस देश के साथ चीन की सीमा सबसे लंबी लगी हुई है? तो आपको हो जाएगा मंगोलिया के साथ। किसके साथ? मंगोलिया के साथ सीमा लगी हुई है सबसे ज़्यादा, कितना? लगभग छियालीस सौ सड़सठ किलोमीटर लगभग उसके साथ लगी हुई है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो आपका कौन सा कथन सही है ये हमें बताना है। देखिए, बैकलाइट उष्मा का सुचालक होता है, गलत है। बैकलाइट उष्मा का सुचालक नहीं होता है, कुचालक होता है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, कुचालक होता है। बैकलाइट विद्युत का कुचालक होता है, बिल्कुल सही है। आपका हो जाएगा थर्ड नंबर क्या दिया है कि बैकलाइट उष्मा द्वारा नर्म किया जा सकता है, तो यह गलत है। ऑप्शन नंबर केवल और केवल दो सही हो जाएगा। ठीक, बैकलाइट विद्युत का कुचालक है। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से किसका ज्वलन ताप सबसे कम है? किसका ज्वलन ताप सबसे कम है यह बात करेंगे तो हो जाएगा पेट्रोलियम का जो आपका ज्वलन ताप है सबसे कम है। ठीक, इन सब की अपेक्षा। चलिए नेक्स्ट है, अच्छा इसको ये भी देख लीजिए कि क्या कहते हैं, ज्वलन ताप किसे कहते हैं। ज्वलन ताप का मतलब होता है न्यूनतम तापमान पर जिस पर एक पदार्थ जलना शुरू हो जाता है। एकदम न्यूनतम तापमान में जल्दी से जल्दी कहाँ पे आग पकड़ेगा, सबसे जल्दी पेट्रोल में आग पकड़ेगा यहाँ इन सब की अपेक्षा। ठीक है, तो हम लोगों का आंसर हो जाएगा आपका ए। कौन सा अनुच्छेद भारतीय संसद को संविधान में संशोधन करने की शक्ति प्रदान करता है? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ है इंपॉर्टेंट, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। ठीक, चलिए आगे चलते हैं यहाँ पे कि भारतीय संविधान का कौन सा भाग केंद्र शासित प्रदेश के बारे में बताता है? तो केंद्र शासित प्रदेश के बारे में कौन सा भाग बताता है आपका भारतीय संविधान का? चौवन नंबर का आंसर हो जाएगा आपका तीन हो जाएगा भाग आठ, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा भाग आठ जो है किससे संबंधित है? केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बताता है। आगे चलेंगे कि भोजन को नली से होते हुए, भोजन को नली से होते हुए ढकेलने के लिए नाल की मांसपेशियों के अस्तर के लयबद्ध संकुचन को डैश कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? हो जाएगा पचपन का ने वन हो जाएगा क्वेश्चन आंसर कि क्रमाकुंचन, क्रमाकुंचन। ठीक है, चलिए अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा पुरुषों में लिंग गुणसूत्रों के जोड़े को दर्शाता है? तो इसमें से कौन सा जोड़े को दर्शाता है? हम लोगों का सीधे सीधे आंसर हो जाएगा क्या, एक्स वन, क्या एक्स वाई। नेक्स्ट है कि भारत सरकार द्वारा आई थ्री नामक राष्ट्रीय बायोफार्मा मिशन के लिए कितनी राशि आरक्षित की गई है? तो आई थ्री के लिए कितना, इसके लिए आई थ्री के लिए आई थ्री बायोफार्मा मिशन कितना किया गया आपका, देखिए तो हो जाएगा 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर, 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर। ठीक, चलिए नेक्स्ट है, किस प्रयोग, किस देश के वैज्ञानिकों ने पहली बार प्रयोगशाला में मूल स्टेम कोशिकाओं से कार्यशील मानव कंकाल की मांसपेशियां विकसित की है, मांसपेशी विकसित की है? तो हम लोगों का आंसर सीधे सीधे हो जाएगा यहाँ पे कौन सा देश है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका है, United Nations of America. Next है कि लोकतंत्र की जरूरी विशेषता क्या होती है? लोकतंत्र की जरूरी विशेषता डैश को प्रमुखता देना है, किसे प्रमुखता देना है, क्या होती है उसमें? नागरिक को प्रमुखता देता है, लोकतंत्र में नागरिकों का सब कुछ होता है, नागरिकों का ही शासन होता है। ठीक है, चलिए अगला है कि संविधान द्वारा कितने प्रकार के आपातकाल की व्यवस्था की गई है? कितने आपातकाल की व्यवस्था की गई है? तीन प्रकार के आपातकाल की व्यवस्था की गई है। ठीक है, बावन, छप्पन, साठ। कौन कौन? बावन, छप्पन, साठ। इंपॉर्टेंट है, जान जाइए। बावन में क्या है? राष्ट्रीय आपात है। क्या है? राष्ट्रीय आपात है। और छप्पन में क्या है? आपका हो जाएगा वित्तीय, सॉरी, राज्य आपातकाल है। क्या? राज्य में कोई भी आ, नहीं चलता रहा है, शासन चल पा रहा है, तो उसके लिए आपका तीन सौ छप्पन है। बाकी तीन सौ यदि साठ की बात कर लेंगे तो वित्तीय आपात है। क्या हो जाएगा? वित्तीय आपात है। ठीक, चलिए आगे है। चार किलोग्राम द्रव्यमान वाली किसी वस्तु पर बल लगाने लगाने से उसका वेग पाँच सेकेंड में पंद्रह मीटर प्रति सेकेंड से पच्चीस मीटर प्रति सेकेंड हो जाता है, तो लगाए गए बल की गणना कीजिए। एक न्यूमेरिकल भी है, एक न्यूमेरिकल भी है, इसे आप लोग बताइए। देखिए, अच्छा ये बताइए कि F is equal to क्या होता है? M into A. मास जो है कि आपका द्रव्य फोर्स इज इक्वल टू होता है मास इंटू एक्सीलरेशन, मीन्स त्वरण हो जाएगा, मल्टीप्लाई इन दोनों का। देखिए चार किलोग्राम है, जब चार किलोग्राम है और चार किलोग्राम यहाँ पे ले लेते हैं, ठीक है। ये बताइए कि <clears throat> यहाँ पे सीधे सीधे कि अगर पच्चीस पंद्रह से पच्चीस हो जा रहा है, पंद्रह से पच्चीस हो जा रहा है, कितने का डिफरेंस हुआ? हो जाएगा आपका दस का। कितने का? दस मीटर प्रति सेकेंड का। ये बताइए कि दस का मीटर प्रति सेकेंड का त्वरण का जानते हैं क्या होता है आपका? V minus U upon T, V minus A is equal to क्या होता है? V minus U upon T होता है। तो लास्ट वेग, प्रारंभिक वेग अपान टी कितना है? पाँच सेकेंड है। जब इसको ऐसे डिवाइड करेंगे तो दो आ जाएगा हम लोगों का, ठीक है। तो ए इज इक्वल टू कितना आ गया? दो आ गया। तो एफ इज इक्वल टू कितना हो गया? चार दूने की आठ। समझ में आया? ए इज इक्वल टू होता है V upon V minus U upon T, और आप लोग जानते हैं एफ इज इक्वल टू होता है M into M, M into A, और हम लोगों को एम का वैल्यू दे दिया है, एक वैल्यू हमने हम लोग निकाल लिए हैं, और चार दूना के आठ हम लोगों का आंसर क्या आ गया? आठ न्यूटन। ठीक, कोई डाउट है इसमें? नहीं है। आगे चलते हैं कि किसी वस्तु की डैश सरल रेखीय गति के दौरान किसी भी समयांतराल में वस्तु के वेग में परिवर्तन शून्य होता है। किसके एक समान यदि वेग चल रहा है, यदि कोई गति सरल रेखीय गति के दौरान चल रहा है तो उसका समयांतराल वस्तु के वेग में परिवर्तन कितना होता है? शून्य होता है। आप जान लीजिए, एक बात इसे रख लीजिए दिमाग में। उष्णकटिबंधीय वर्षावन डैश क्या होते हैं? तो हो जाएगा आपका उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में प्रचुर मात्रा में क्या वर्षा होती है, यही आपका फैक्ट एकदम सही है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्र सरकार द्वारा राज्य सरकारों को निर्देश दिया जा सकता है? तो चौंसठ नंबर का क्या हो जाएगा आंसर हम लोगों का? तो हो जाएगा एक, दो सौ छप्पन में। क्या है? दो सौ छप्पन में। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कैरेक्टर फॉर्मेटिंग के अंतर्गत डैश का उपयोग किसी विशिष्ट पाठ्य को अंडरलाइन करने के लिए किया जाता है। किसका आपका हो जाता है? फॉन्टिंग के अंतर्गत हो जाएगा आपका यहाँ पे अंडरलाइन। ठीक, अंडरलाइन का उपयोग ही किसी विशिष्ट पाठ को अंडरलाइन करने के लिए उपयोग किया जाता है। जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में मुस्लिम लीग अंतरिम सरकार में कब सम्मिलित हुई थी? तो कब सम्मिलित हुई थी? तो आप हो जाएगा छाछठ नंबर का आंसर 24 अक्टूबर 1946 ईस्वी में। 24 अक्टूबर 1946 ईस्वी में। ठीक, आगे चलते हैं कि व्योमकेश बख्शी की कहानियों के रचनाकार कौन थे? कौन है व्योमकेश बख्शी की कहानियों के रचनाकार कौन है? तो सड़सठ नंबर का एक हो जाएगा शरदेंदु बंद्योपाध्याय, शरदेंदु बंद्योपाध्याय। ठीक है, ये हम लोगों का आंसर हो जाएगा। चलिए आगे कि उन्नीस सौ सैंतालीस में लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा घोषित भारत और पाकिस्तान के सीमा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पे कौन थे? Cyril Radcliffe. Cyril Radcliffe, इन्हीं के नाम पर रेडक्लिफ रेखा खींची गई है भारत और पाकिस्तान के बीच में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता सेनानी को काकोरी षड्यंत्र में फांसी की सजा दे दी गई थी? तो आप सभी लोग जानते होंगे कि राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्ला खान जी थे। ठीक, कब दी गई थी आपका? ये घटना कब हुई थी? 9 अगस्त 1925 को हुई थी। कब? 9 अगस्त 1925 को। नेक्स्ट है कि एक सामान्य लोलक पेंडुलम टी की अवधि और इसकी लंबाई एल के बीच संबंध है गुरुत्वाकर्षण के कारण, जी यदि मान ले लेते हैं गुरुत्वाकर्षण को तो ठीक है, इसका आंसर क्या हो जाएगा हम लोगों का? एक हो जाएगा T is equal to two pi under root L upon G, ये होता है फार्मूला। याद रखे रहिए कि सामान्य लोलक का पेंडुलम टी की अवधि और इसकी लंबाई और जी के बीच जो है संबंध ये होता है T equal to two pi upon two pi आपका under root L upon G. ठीक है, नेक्स्ट है अशोक शिलालेखों में किस लिपि का सबसे अच्छा उदाहरण प्रस्तुत किया गया है? तो किसका सबसे अच्छा उदाहरण प्रस्तुत किया गया है? तो ब्राह्मी लिपि का उदाहरण सबसे अच्छा प्रस्तुत किया गया है। छत्तीसगढ़ में मनाए जाने वाले किस जनजातीय त्यौहार में केसरपल, केसरपल्लनी देवी जो एक जनजातीय देवता हैं की पूजा की जाती है, कौन है आपके? तो आप हो जाएगा मड़ई। क्या? मड़ई। मंगल ग्रह के वातावरण में सर्वाधिक डैश पाया जाता है, कौन सी गैस पाई जाती है मंगल ग्रह के वातावरण में? आपको हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक, कार्बन डाइऑक्साइड।
नेक्स्ट है, कर्नाटक के राष्ट्रकूट साम्राज्य का वह सर्वाधिक शक्तिशाली शासक कौन था जिसे बादामी के चालुक्यों को पराजित किया था? किसने? जिसने बादामी के चालुक्यों को पराजित किया था, किसने किया था? तो हो जाएगा दंतदुर्ग, राजा दंतिदुर्ग ने। किस संविधान संशोधन के अंतर्गत बोडो, डोंगरी, संथाली और मैथिली चार प्रमाणिक भाषा की सूची में शामिल किया गया था? ये दो चारों को शामिल किया गया था। तो हम लोगों को क्या हो जाएगा आंसर? हो जाएगा आप लोगों का बानवेवां संविधान संशोधन शामिल किया गया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा बीस का सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आवर्त सारणी के पांचवें अंतराल और आई आई ए समूह में किस तत्व को रखा गया है? किस तत्व को रखा गया है? तो छिहत्तर नंबर का आंसर क्या हो जाएगा हम लोगों का आंसर यहाँ पर हो जाएगा स्ट्रॉन्शियम, परमाणु संख्या अड़तीस जिसकी होती है इंस्ट्रॉन्शियम। ठीक, चलिए आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी कृष्ण की सहायक नदी नहीं है? कृष्ण की सहायक नदियों में से कौन सी एक इसमें नहीं है जो आपने दिया है? जो बेतवा नदी है ये नहीं है, बाकी वेन्ना, भीमा और कोयना जो है कृष्ण की सहायक नदी है, कृष्णा की सहायक नदी है। ठीक है, चलिए तो आगे चलते हैं। अब तो बात ये हो जाएगी कि बेतवा किसकी सहायक नदी है, तो ये यमुना की सहायक नदी है। सिंहगढ़ के किले की मुगलों को मुगलों से रक्षा करते हुए निम्नलिखित में से किस मराठा शासक को अपने प्राण गंवाने पड़े थे? तो आपका अठहत्तर नंबर का हो जाएगा सी तानाजी मालुसरे। कौन? तानाजी मालुसरे। नेक्स्ट है prefix dash ten power the fifteen factor के बराबर है, किसके बराबर है आपका? तो यहाँ पर हो जाएगा सेवेंटी नाइन नंबर का हो जाएगा पेटा, पेटा। ठीक है, चलिए आगे नेक्स्ट है कि और लास्ट है कि भारतीय संविधान में व्यापार करने की स्वतंत्रता की अवधारणा निम्नलिखित में से किस देश से ली गई है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या हो जाएगा यहाँ पे? तो ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। क्या? ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। भारतीय संविधान में राज्यों के बीच व्यापार और वाणिज्य की स्वतंत्रता जब अवधारणा होती थी तो ऑस्ट्रेलिया संविधान से उधार लिया गया था। समवर्ती सूची की विशेषताएं और राष्ट्रीय विधायिका की शक्तियां भी ऑस्ट्रेलिया से ही संबंध रखती हैं। तो अगर समवर्ती सूची की बात कर जाए कहाँ से लिया गया है तो आपका ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा हम लोगों का आंसर। ठीक, बाकी अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर जरूर कर दीजिएगा। और आप लोग आशा करते हैं आप लोगों का डाउट जो है खत्म हो गया होगा कि इंग्लिश हो गया या हिंदी, किसी में भी आप लोग पेपर दे सकते हैं। पेपर नज़दीक आ रहा है, आप लोग मेहनत करते रहिए। ठीक है, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।